यस्तु संचरते देशान सेवते यस्तु पंडितान तस्य विस्तारिता बुद्धि यस्तैल बिंदु रिवाम्भसी। अर्थात वह व्यक्ति जो अलग-अलग जगहों या देशों में घूमता है और विद्वानों की सेवा करता है, उसकी बुद्धि उसी तरह से बढ़ती है जैसे तेल का बूंद पानी में गिरने के बाद फैल जाता है। आज यह श्लोक मैं अपने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लिए कह रहा हूं। नमस्तुभ्यम, आप देख रहे हैं Capital TV, मैं हूं आपके साथ अरुण कुमार। हमारा खास कार्यक्रम थर्ड आई देख रहे हैं आप। कल के कार्यक्रम में मैंने आपसे वादा किया था कि अभी एक दो दिन मैं इसी मुद्दे पर कार्यक्रम करूंगा, बात करूंगा। आपको बताया था कि किस तरह से PM Modi के एक फैसले का असर पूरे देश में देखने को मिल रहा है। Gujarat के स्कूलों में श्रीमद् भगवद गीता को पाठ्यक्रम में शामिल किया गया है, वहीं Karnataka में भी इसे लागू कर दिया गया है। बाकी राज्यों में भी ऐसी मांग उठने लगी है, यानी धीरे-धीरे ही सही PM Modi अपने, हमारे और आपके लक्ष्य की ओर बढ़ रहे हैं। अब PM Modi का एक और कदम देखिए जो अगला स्टेप है। इसी के साथ एक बड़ा फैसला भी है जिससे आपको भी भरोसा हो जाएगा कि उनके मन में Hindu, Sanatani और हिंदुस्तान के लिए क्या जगह है। अब जरा कुछ और बातों पर ध्यान देते हैं। पहले आप यही सुनते होंगे कि Bharat की प्राचीन मूर्तियों की चोरी हो गई, कांस्य की मूर्ति चोरी हो गई, वाराणसी में लगी मां अन्नपूर्णा की प्रतिमा कैसे स्मगलिंग की गई थी, ये आपको बताने की जरूरत नहीं है। और ये सब खबरें अखबार के किसी कोने में छपती थीं। टीवी पर इसे दिखाना मतलब टीआरपी गिराना होता था, इसे कम्युनल के तौर पर देखा जाता था। पीएम और किसी बड़े नेता को तो छोड़िए, कोई छुट भैया या छोटू टाइप नेता भी ऐसे मामलों में इंटरेस्ट नहीं दिखाता था। लेकिन शायद आप नहीं देखे हैं, मैंने देखा है। ये तस्वीर देखिए, ये हैं PM Modi, सामने कुछ मूर्तियां हैं जिनका वो निरीक्षण कर रहे हैं। ये मूर्तियां Bharat की हैं, लेकिन फिलहाल ऑस्ट्रेलिया से आई हैं। उनतीस प्राचीन पुरावशेषों को Bharat लाया गया है। PM Modi ने ऑस्ट्रेलिया से वापस लाई गई इन प्राचीन मूर्तियों का निरीक्षण किया। बताया गया कि ये पुरावशेष अलग-अलग समय अवधि से हैं। इनमें से कुछ नौवीं से दसवीं शताब्दी ईसा पूर्व के भी हैं। ऑस्ट्रेलिया से लाए गए पुरावशेष छह श्रेणियों में हैं। ये श्रेणियां शिव और उनके शिष्य, शक्ति की पूजा, भगवान विष्णु और उनके रूप, जैन परंपरा, चित्र और सजावटी वस्तुओं के तौर पर हैं। ये पुरावशेष विभिन्न प्रकार के बलुआ पत्थर, संगमरमर, कांस्य, पीतल, कागज में बनी मूर्तियां और पेंटिंग हैं। बताया जा रहा है कि ये मूर्तियां और पेंटिंग्स राजस्थान, Gujarat, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु, तेलंगाना और पश्चिम बंगाल से हैं।
मां अन्नपूर्णा की मूर्ति को जिस तरह से Bharat लाया गया और काशी कॉरिडोर में स्थापित किया गया, वो किसी से छिपा नहीं है। आखिर ये व्यक्ति पीएम है, इसे क्या जरूरत थी इन मूर्तियों को देखने और स्थापित करने की, वापस ऑस्ट्रेलिया और विदेशों से मंगाने की? लेकिन नहीं, आपको तो ये सब ड्रामा लगेगा, लेकिन आपको ये बता दें कि अभी कहीं भी चुनाव नहीं है। अगर कोई व्यक्ति ये सब काम नहीं करता है तो आप उसे पसंद नहीं करते, और अगर करता है तो आप में से ही कुछ लोग इसे ड्रामा बताने लगते हैं। अब जरा ये दूसरी तस्वीर देखिए, ये हैं जापान के पीएम फूमियो किशिदा जो Bharat पहुंचे हैं। पता है उनको उपहार में क्या दिया गया? कृष्ण पंखी। ये चंदन की लकड़ी से बना है और इसके किनारों पर कलात्मक आकृतियों के माध्यम से भगवान कृष्ण की अलग-अलग मुद्राओं को दर्शाया गया है। पंखी को पारंपरिक उपकरणों के जरिए उकेरा गया है और इसके टॉप पर हाथ से नक्काशी कर तैयार की गई मोर की आकृति है, जो कि Bharat का राष्ट्रीय पक्षी है। इस कृष्ण पंखी का निर्माण राजस्थान के चूरू में कुशल कारीगरों की ओर से किया गया है। यह कलाकृति शुद्ध चंदन की लकड़ी से बनी है, जो कि मुख्य रूप से Bharat के दक्षिणी भागों में जंगलों में मिलती है। अब आप कहेंगे कि इसमें बड़ी बात क्या है, तो आपको ये जानना चाहिए कि 2014 से पहले दूसरे देश से आए राष्ट्राध्यक्षों को क्या उपहार दिया जाता था। तब उन्हें ताजमहल दिया जाता था। और ताजमहल किसका प्रतीक है, आपको बताने की जरूरत नहीं है। अब ये मत कहिएगा कि ये प्रेम का प्रतीक है, सच ये है कि ये Mughal और मुस्लिमों का प्रतीक है और इसे देकर Bharat में इस्लामीकरण को बढ़ावा दिया जा रहा था, लेकिन अब सनातनी संस्कृति के प्रतीक को दिया जा रहा है। अब बात करते हैं PM Modi के एक बड़े फैसले की। उत्तराखंड के पूर्व सीएम Pushkar Singh Dhami को PM Modi ने एक बार फिर से उत्तराखंड का सीएम बनाया है, जबकि वे खाटिमा से चुनाव हार गए थे। धामी के चुनाव हारने के बाद उत्तराखंड में ही कई नेता मुंह बाए खड़े थे कि अब शायद उन्हें सीएम बना दिया जाएगा, लेकिन ये मोदी हैं, इसके फैसले भूत, वर्तमान और भविष्य को देखते हुए होते हैं। उन्होंने जीतने वालों को साइड कर दिया और हारने वाले धामी को सीएम बना दिया। आपको क्या लगता है, क्या वहां कोई और नहीं था जिसे सीएम बनाया जा सके? फिर धामी को ही क्यों बनाया गया? तो आप कहेंगे कि उन्होंने अपने दम पर उत्तराखंड में सरकार बनवाई है, वो भी पूर्ण बहुमत के साथ। तो शायद ये आपकी गलतफहमी है, क्योंकि आज भी चुनावी चेहरा पहले स्थान पर PM Modi हैं, उनके बल पर कई चुनाव जीते जाते हैं। तो आप कहेंगे कि तब क्या कारण है? तो इसका कारण है सीएम धामी का साफ सुथरा और सकुशल व्यवहार के साथ-साथ वे सनातनी हैं। उनके काम ऐसे रहे जो Hindu और सनातन के समर्थन वाले रहे। आपको याद होगा उत्तराखंड के पूर्व सीएम त्रिवेंद्र सिंह रावत ने चार धाम देवस्थानम बोर्ड का गठन कर दिया था, जिससे पूरे उत्तराखंड से सनातनी और साधु संत नाराज हो गए थे। उन्होंने इसे लेकर विरोध प्रदर्शन भी किया था।
अब यहां पहले यह समझ लीजिए कि ये चार धाम देवस्थानम बोर्ड क्या है। तो त्रिवेंद्र सिंह रावत ने उत्तराखंड के मंदिरों के लिए एक सरकारी बोर्ड का गठन किया था। ये बोर्ड इन मंदिरों से मिलने वाले पैसे का हिसाब रखता और मंदिरों के लिए सुविधाओं की व्यवस्था करता। यानी कुल मिलाकर कहें तो मंदिरों को मिलने वाले चंदे पर सरकार का हक हो जाता और मंदिरों पर सरकारी नियंत्रण। इस बोर्ड के अधीन उत्तराखंड के सत्तावन मंदिरों को शामिल किया गया था, जिसमें चार धाम के मंदिर यानी बद्रीनाथ, केदारनाथ, यमुनोत्री और गंगोत्री भी शामिल थे। उत्तराखंड सरकार के इस निर्णय के बाद वहां के साधु संत नाराज हो गए। उन्होंने प्रदर्शन किया था, अनशन किया था, BJP को सबक सिखाने तक की बात कह दी थी। वहीं सवाल उठाया था कि सरकार हिंदुओं पर, सनातनियों पर, Hindu मंदिरों पर तो नियंत्रण रख रही है, लेकिन यही नियम मस्जिदों और चर्चों पर क्यों नहीं लागू कर रही है, जिसका जवाब त्रिवेंद्र सिंह रावत के पास नहीं था। यही नहीं, त्रिवेंद्र सिंह रावत ने यह फैसला अपने हित में लिया था। इस बोर्ड के अध्यक्ष खुद वो थे। उन्होंने इसके लिए BJP आला कमान या PM Modi से कोई सलाह नहीं ली थी। सलाह तो दूर की बात रही, पूछा तक नहीं था, न ही जानकारी दी थी। वहीं उस समय पर्यटन मंत्री थे सतपाल महाराज। इस बोर्ड को बनाने में उनकी भी सहमति थी, इसलिए इस बार उन्हें सीएम भी नहीं बनाया गया, क्योंकि वो भी मंदिरों और हिंदुओं के खिलाफ हुए साजिश में शामिल थे। Pushkar Singh Dhami जब सीएम बने तो उन्होंने इस बोर्ड को रद्द कर दिया, भंग कर दिया। हालांकि इसे खत्म करने में बहुत परेशानी थी, फिर भी उन्होंने इसे रद्द किया। अपने महज आठ माह के कार्यकाल में उन्होंने Hindu और सनातन के लिए ऐसे काम किए कि वे PM Modi के चहेते सीएम हो गए। यही कारण रहा कि PM Modi CM Dhami के कंधे पर हाथ रखकर उन्हें शाबाशी देते नजर आए थे। इससे भी बड़ी बात यह रही कि Gujarat जैसे राज्य में भगवद गीता को पाठ्यक्रम में शामिल कर जैसे नई पहल शुरू की गई, वैसे ही Pushkar Singh Dhami ने चुनाव से पहले एक बड़ी घोषणा की है। उन्होंने कहा है कि अगर उत्तराखंड में उनकी दोबारा से सरकार बनती है तो प्रदेश में समान नागरिक संहिता यानी यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू किया जाएगा। आज तक जिस बात के लिए दबे जुबान बात की जाती थी, उसे धामी ने खुलेआम घोषणा कर दी। आज तक देश के किसी भी राज्य में यह सिविल कोड लागू नहीं हो पाया है। इतना सब होने के बाद भी BJP आला कमान ने उन्हें दोबारा सीएम बनाया है कि कहीं से तो शुरुआत हो। और एक बात आप भी अच्छे से समझते हैं कि धामी को फिर से सीएम बनाने का फैसला बिना PM Modi के सलाह के नहीं लिया गया होगा। तो अब समझने की बारी आपकी है। जो पीएम केदारनाथ मंदिर जाता है, यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू करने की घोषणा करने वाले को फिर से सीएम बनाता है, और क्या चाहिए भाई? आप ऐसे सोचते हैं कि प्रधानमंत्री मोदी अचानक से एक दिन रात आठ बजे आएंगे और कहेंगे कि मित्रों, भाइयों बहनों, आज से Bharat Hindu राष्ट्र होगा, तो ये आपका सपना है, गलतफहमी है, ये कभी भी नहीं हो सकता, क्योंकि आज़ादी के बाद जितना रायता फैला दिया गया है, Congress ने संविधान और सिस्टम को जितना उलझा कर रखा है, जितनी छूट Muslim ओं और अन्य लोगों को दे दी है, उसे समेटने में समय लगेगा। अचानक घोषणा नहीं की जा सकती, क्योंकि ये एक धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र है। जब धर्मनिरपेक्षता आप पर थोपी जा रही थी तब तो आपने कुछ नहीं कहा, चुप रहे। और जब एक शख्स दलदल में फंसी गाड़ी को धीरे-धीरे पटरी पर, पटरी पर ला रहा है तो आप कहेंगे कि मोदी जी अचानक से घोषणा क्यों नहीं कर देते। तो साहब, ये हिंदुस्तान था, अब इसे इंडिया बना दिया गया है और इसे फिर से हिंदुस्तान बनाने में जितने पापड़ बेलने हैं उसका अंदाजा भी आपको नहीं है। देश भी देखना है, विदेश भी देखना है, चुनाव भी देखना है, सरकार भी देखना है, पार्टी भी देखनी है और उसके ऊपर से ऐसे फैसले भी लेने हैं जो हिंदुस्तान के फायदे में हो, न कि इंडिया के फायदे में। अब जरा ये तस्वीर देख लीजिए। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने पद्म पुरस्कार से लोगों को सम्मानित किया। PadmaShriaward लेने के लिए वाराणसी के 126 साल के Swami Sivananda नंगे पैर पहुंचे। PM Modi को उन्होंने प्रणाम किया, जमीन पर साष्टांग दंडवत, तो PM Modi खुद ही उनके सामने झुक गए, उन्हें भी जमीन पर हाथ रखकर प्रणाम किया। नमस्कार करने के बाद Swami Sivananda पद्म पुरस्कार सम्मान लेने से पहले राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के सामने भी घुटनों पर बैठ गए। Swami Sivananda को अपने सामने झुका हुआ देखने के बाद राष्ट्रपति कोविंद आगे आए और उन्हें झुककर उठाया। Swami Sivananda के जमीन से जुड़े होने का यह वीडियो Socialmedia पर वायरल हो रहा है। लोग इस वीडियो पर कई तरह के कमेंट्स कर रहे हैं। एक आईएएस अधिकारी ने वीडियो पोस्ट करते हुए कैप्शन में लिखा, 126 वर्ष के योग गुरु Swami Sivananda को पद्मश्री से सम्मानित करने की घोषणा। योग के लिए अपना जीवन न्यौछावर कर देने वाले Swami Sivananda अपने विनम्र व्यक्तित्व के सबके लिए प्रेरणा स्रोत हैं। हमें गर्व है कि योग की उत्पत्ति जहां से हुई वहां के हम हैं। ये बातें एक आईएएस को समझ में आ रही हैं, लेकिन हमें और आपको समझाना पड़ रहा है। एक बात और, वो पीएम हैं, वो राष्ट्रपति हैं, उन्हें झुकने की क्या जरूरत थी, वो भी एक योग प्रशिक्षक के सामने। लेकिन वो झुकते हैं बहुत आराम से और बहुत ही प्यार से, बहुत ही सम्मान के साथ। वो सनातन को सम्मानित करना चाहते हैं और इस बात को हमें और आपको समझना होगा। आज के थर्ड आई में इतना ही। कल फिर मिलूंगा किसी नए विषय और शोध के साथ। तब तक के लिए विदा।